Welcome to Sana online classes. So आज की वीडियो होने वाली है inverse Of matrix के बारे में। मैंने इसके पहले मैट्रिक्स की कई वीडियोस अपलोड कर दी हैं, जैसे कि matrix definition with example, types of matrix, addition, subtraction and multiplication of matrix. और आज हम बात करेंगे inverse Of matrix के बारे में। अगर आपने मेरी पिछली वीडियोस नहीं देखी है मैट्रिक्स की तो आपको मैं लिंक दे दूंगी, आप वहां से जाकर के चेक कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। इसका फॉर्मूला क्या होता है इनवर्स मैट्रिक्स का? A inverse is equal to adjacent dot A upon A mod. तो ये फॉर्मूला है, हम इसको कैसे फाइंड करेंगे, ए इनवर्स कैसे फाइंड करेंगे, ए मॉड कैसे फाइंड करेंगे, ये कैसे फाइंड करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक एग्जाम्पल के थ्रू, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि इनवर्स मैट्रिक्स होती क्या है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमको ए मॉड निकालना है। अब ए मॉड कैसे निकलता है मैंने अपनी पिछली वीडियोस में बता दिया है, पर चलिए मैं इसमें भी आपको बताती हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लिखेंगे ए मॉड, ठीक है, इज इक्वल टू, अब ए मॉड को निकालने के लिए हमको जो ये जो रो दी रहती है सबसे फर्स्ट वाली, हम इसमें का पहला एलिमेंट लिख लेते हैं। तो यहाँ पर पहला एलिमेंट है वन, सो हमने वन लिख लिया, ठीक है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे कि जैसे कि हमने यहाँ पर पहला एलिमेंट लिख दिया है तो हमको इसके सामने की जो रो है और ये कॉलम को हाइड कर लेना है, मतलब कि ये, ठीक है। तो हमारे पास क्या एलिमेंट बचा, two minus three minus one three, तो हम इनको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कैसे होता है, ये इनको इससे, इनको इससे, ठीक है। तो यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो टू इंटू थ्री हो जाएगा और बीच में माइनस का साइन लगेगा और उसके बाद इन दोनों का क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो माइनस वन माइनस थ्री, ठीक है। अब इसके बाद हम यहाँ पर पहले ये अल्टरनेट वे में चलता है, तो पहले यहाँ पर ये प्लस वन होता है, फिर ये माइनस हो जाता है, फिर ये प्लस होता है। तो अभी हमने देखिए प्लस वन लिखा है, अब हम यहाँ पर माइनस वन लिखेंगे, ठीक है। तो हम पहले इसको बंद कर देते हैं ये ब्रैकेट को, उसके बाद माइनस वन लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद हम इसको ब्रैकेट ओपन करेंगे। अब इसके सामने की रो और इसके सामने का कॉलम हाइड कर देंगे, मतलब कि इस तरह से। तो अब यहाँ पर बचा one minus three two three, इस तरह से हम इसको भी क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो वन को थ्री से और टू को माइनस थ्री से। तो यहाँ पर वन इंटू थ्री और यहाँ पर हम माइनस का साइन लगाएंगे और टू को माइनस थ्री से, तो टू इंटू माइनस थ्री, ठीक है। अब यहाँ पर हम इसको ब्रैकेट बंद कर लेंगे और उसके बाद हम यहाँ पर प्लस का साइन लगाएंगे। मैंने आपको बताया कि पहले प्लस फिर माइनस फिर प्लस, ये हमेशा जब भी हम मॉड निकालते हैं इसका फॉर्मूला सेम होता है। तो अब देखिए हमने यहाँ पर प्लस लिख दिया है, अब यहाँ पर हम वन लिख देंगे और ब्रैकेट ओपन कर लेंगे। तो अब हम इसके सामने का रो और कॉलम हाइड कर लेंगे। तो ये देखिए, तो अब बचा वन टू टू माइनस वन, तो वन को माइनस वन से और टू को टू से। तो चलिए करते हैं। तो वन को माइनस वन से कर लेंगे और माइनस का साइन लगाएंगे और टू को टू से, ठीक है। ये हो गया हमारा, ये हमने इस तरह से एक वो बना लिया है इक्वेशन। अब हम इसको सॉल्व करेंगे। तो इसको सॉल्व करने का क्या तरीका है, तो सबसे पहले हम वन लिखेंगे और यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे, तो थ्री टू ज़ा सिक्स, ठीक है। अब यहाँ पर हम थ्री वन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर माइनस का साइन, वन थ्री ज़ा थ्री और यहाँ पर माइनस माइनस प्लस, और जब ये प्लस होगा तो ये प्लस माइनस माइनस ये हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पर फिर माइनस वन लिखेंगे, थ्री वन ज़ा थ्री और यहाँ पर माइनस टू इंटू थ्री, तो यहाँ पर हो जाएगा प्लस, ठीक है। तो यहाँ पर प्लस सिक्स हो जाएगा। जैसे one into three minus minus plus हो जाता है तो टू इंटू थ्री सिक्स हो जाएगा। फिर प्लस वन लिखेंगे, यहाँ पर वन इंटू वन मतलब माइनस वन और minus two into two minus four, तो यहाँ पर ये हो गया। उसके बाद हम क्या करेंगे नेक्स्ट स्टेप में कि हम इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर वन सिक्स में से थ्री जाएगा तो थ्री बचेगा, तो यहाँ पर वन इंटू थ्री हो जाएगा, ब्रैकेट ओपन हो जाएगा, माइनस वन सिक्स और थ्री कितना होता है नाइन होता है, और प्लस वन और यहाँ पर माइनस फाइव, तो यहाँ पर हम लिख देंगे फोर, अरे सॉरी यहाँ पर हो जाएगा थ्री और यहाँ पर माइनस नाइन और यहाँ पर माइनस फाइव, ठीक है। अब हम इसको सॉल्व करेंगे तो आ गया माइनस इलेवन, ठीक है। अब हमने ए मॉड निकाल लिया है, मतलब ए मॉड हमारा निकल चुका है। अब हम निकालेंगे कोफैक्टर। अब देखते हैं कि कोफैक्टर कैसे निकलता है। चलिए कोफैक्टर निकालते हैं, फाइंड कोफैक्टर। तो कोफैक्टर निकालने के लिए आपको तो पता होगा, ये मैंने अपनी पिछली वीडियोस में एक्सप्लेन किया है कि हम इसको ए वन वन बोलते हैं, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, यहाँ पर A three one, A three two, A three three, इस तरह से आपको पता होगा। तो हम सब वही चीज़ निकालेंगे, पहले ए वन वन निकालेंगे, ए वन वन से पूरा ए थ्री थ्री तक। चलिए देखते हैं कि कैसे निकाला जाता है। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे ए वन वन, ठीक है। ए वन वन कैसे निकलेगा, यहाँ पर हम इसको पहली रो को पहला एलिमेंट लेंगे, तो जब लेंगे तो यहाँ पर ये बंद हो जाएगा, तो यहाँ पर हम ये हमारे पास बचेगा, तो हम लिख लेते हैं पहले इसको। तो यहाँ होगा टू, ठीक है, यहाँ पर माइनस वन, यहाँ पर माइनस थ्री और यहाँ पर थ्री, जैसे यहाँ पर जो था वहाँ मैंने लिख लिया है। तो अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, इसको हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो टू थ्री ज़ा सिक्स और माइनस बीच में वन थ्री ज़ा थ्री, तो यहाँ पर प्लस है सो प्लस माइनस माइनस ही रहेगा, तो थ्री, तो यहाँ पर हो जाएगा क्या आंसर आएगा, थ्री आ जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पर थ्री आंसर आ गया। अब हम यहाँ पर एक चीज़ और हमें चेक करनी है, जब आप देखिए वन और वन है, ठीक है, हम वन और वन को प्लस करेंगे तो क्या होता है टू, टू इवन नंबर है, सो यहाँ पर हम प्लस का ही साइन रहेगा, ठीक है, और जैसे ही ऑड नंबर आता है ये साइन माइनस हो जाता है, तो पर यहाँ पर तो इवन है, सो यहाँ पर कोई साइन चेंज नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर तो प्लस था तो प्लस ही रहेगा। अब हम यहाँ पर ए वन टू निकालेंगे, ए वन टू। अब ए वन टू निकालने के लिए क्या होगा कि हम इसको ये वन ए वन टू है तो हम यहाँ पे इसको हाइड करेंगे, तो यहाँ पर बचेगा वन टू माइनस थ्री और थ्री, ठीक है, तो हम इसको लिख लेंगे, यहाँ पर वन, यहाँ पर टू, यहाँ पर माइनस थ्री और यहाँ पर थ्री, यहाँ पर लिख लिया। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, वन थ्री ज़ा थ्री और यहाँ पर माइनस माइनस में हो जाएगा प्लस टू थ्री ज़ा सिक्स, तो यहाँ पर हो जाएगा नाइन, ठीक है। इस तरह से ये सॉल्व कर लेंगे। अब यहाँ पर देखते हैं कि यहाँ पर वन प्लस टू है, तो वन प्लस टू कितना होता है, थ्री होता है। अब जो थ्री है ये हमारा ऑड नंबर है, सो इस वजह से हम यहाँ पर माइनस लगा देंगे। आंसर तो मेरा प्लस में ही आया था, लेकिन हम इसको माइनस में कर देंगे, ठीक है। अब हम इस तरह से सारे क्वेश्चन जल्दी जल्दी सॉल्व करके मैं आपको बताती हूँ, ठीक है। अब मैं इतना एक्सप्लेन नहीं करूँगी, नहीं तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, ठीक है। सो इस तरह से हम वन थ्री फाइंड कर लेंगे, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two और ए थ्री थ्री। तो अब हम देखते हैं कि हमने कैसे किया है, इनको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे और उसके बाद जो आंसर आएगा हम चेक कर लेंगे कि यहाँ पर थ्री और प्लस वन तो फोर है, तो इस वजह से हम यहाँ पर प्लस होना चाहिए। तो यहाँ पर प्लस, यहाँ पर माइनस में आया था तो प्लस माइनस माइनस ही रहेगा। अब यहाँ पर थ्री टू प्लस वन थ्री है और यहाँ पर आंसर था थ्री प्लस वन फोर, सो यहाँ पर हमको माइनस चाहिए क्योंकि ऑड है, तो यहाँ पर हमने माइनस कर दिया है। इस तरह से यहाँ पर टू प्लस टू फोर होता है, इसका मतलब ये इवन नंबर है, इसका मतलब प्लस होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए आंसर प्लस में ही है क्योंकि थ्री में से टू गया वन होता है और ऐसे भी आंसर पॉजिटिव में ही आया था और ऐसे भी पॉजिटिव में हो गया है। सो इस तरह से मैंने सारे सॉल्व कर लिए हैं। आप एक बार पूरे चेक कर लें कि अगर कोई भी आपको दिक्कत हो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं आपको और एक्सप्लेन कर दूंगी। उसके बाद देखते हैं कि क्या निकाला जाता है। अब इसमें से हम निकालते हैं मैट्रिक्स ऑफ कोफैक्टर। अब देखिए हमने कोफैक्टर तो निकाल लिया है, अब हम मैट्रिक्स की बना लेंगे। तो मैट्रिक्स बनाने के लिए हम क्या करते हैं, अब यहाँ पर हम लिख देंगे A is equal to A I J is equal to, अब जो हमारी मैट्रिक्स बनी है तो पीछ-, पीछे की तरफ था थ्री और माइनस नाइन निकल गया था, तो हम यहाँ पर ए वन वन की जगह हम थ्री लिख देंगे, A two, A one two की जगह माइनस नाइन लिख देंगे, ए वन थ्री की जगह माइनस फाइव लिख देंगे, ए टू वन की जगह माइनस फोर, ऐसे ही हम सब लिखते चले जाएंगे। ए टू टू की जगह one, three, minus five, four, one. ठीक है, अब हमने यहाँ पर एक मैट्रिक्स इसकी फॉर्म हो गई। अब इसकी एक मैट्रिक्स फॉर्म हो गई है। अब हम इसमें एडजेसेंट ए कैसे निकालते हैं अब हम वो देखते हैं। इसके बाद क्या प्रोसेस होता है उसको निकालने का, चलिए इस देखते हैं। तो चलिए मैंने यहाँ पर एक बार मैं फिर से जो पीछे मैट्रिक्स ए आई जे निकली थी मैं एक बार फिर से नोट डाउन कर देती हूँ, क्योंकि इसी से आगे का काम चलने वाला है। ये हमारा निकला था मैट्रिक्स ऑफ कोफैक्टर। अब हमको एडजेसेंट ए कैसे निकलेगा अब हम यहाँ पर आपको बताएंगे। तो यहाँ पर देखिए, तो इसमें कुछ नहीं करना है स्टूडेंट्स, बस आपको जो यहाँ पर रो में दिया गया है आपको कॉलम में चेंज कर देना है। बहुत आसान है, चलिए मैं बताती हूँ। जैसे यहाँ पर ये क्या लिखा है, रो में लिखा है थ्री माइनस नाइन माइनस फाइव, ये रो है, आप इसको कॉलम में लिख दो थ्री माइनस नाइन माइनस फाइव, है ना सिंपल। अब इस तरह से दूसरी रो को दूसरा कॉलम बना देते हैं, तो माइनस फोर वन थ्री। अब तीसरी रो को तीसरा कॉलम बना देंगे, माइनस फाइव फोर वन। अब ये हमारा बन गया एडजेसेंट ए, ये पूरा हमारा निकल गया है। अब हमको, हम वो वाला फॉर्मूला लिख लेते हैं ए इनवर्स निकालने का, कि ए इनवर्स तो यहाँ पे होता था, यहाँ पे होता था adjacent A upon mod A. अ, इस तरह से हम इस फॉर्मूले को लिख सकते हैं ना, one upon A dot adjacent A, क्योंकि ये अपॉन में है तो जाहिर सी बात है ये वन है, वन अपॉन ए है, और इसको तो हम वन अपॉन जो हमारा ए मॉड था पीछे जो निकला था, सॉरी यहाँ पे मॉड होगा, यहाँ पे भी मॉड होगा, तो जो यहाँ पर जो मॉड हमारा पीछे निकला था ये देखिए हमारा जो मॉड था माइनस इलेवन, हम ये लिख देंगे। तो यहाँ पर हमने माइनस इलेवन लिख दिया है, ठीक है। अब हम यहाँ पर जो ये निकला है हम ये नोट डाउन कर लेंगे। तो three minus nine minus five minus four one three minus five four one हो गया। अब हम क्या करेंगे, इसको इससे जैसे ये डिवाइड में है हम इसको डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर पर थ्री डिवाइड बाय इलेवन और यहाँ पर माइनस का साइन है, सो ये माइनस फोर डिवाइड बाई इलेवन, तो माइनस इलेवन है तो सो यहाँ पर प्लस हो जाएगा, तो फोर डिवाइडेड बाई इलेवन और यहाँ पर माइनस फाइव माइनस इलेवन है सो कट जाएगा, फिर वैसे ही फाइव अपॉन इलेवन और यहाँ पर है माइनस नाइन इलेवन तो यहाँ पर नाइन अपॉन इलेवन और यहाँ पर माइनस वन अपॉन इलेवन और यहाँ पर फोर, ऐसे ये माइनस फोर अपॉन इलेवन और यहाँ पर ये भी माइनस माइनस कट कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा फाइव अपॉन इलेवन और यहाँ पर प्लस में है सो यहाँ पर माइनस हो जाएगा माइनस थ्री अपॉन इलेवन और यहाँ पर वन अपॉन इलेवन माइनस में minus one upon eleven. So ये जो है ये निकल गया, ये है हमारा inverse Of matrix. ये हमारी inverse Of matrix निकल गई है। हमको यही फाइंड करना था। सबसे पहले हम ए मॉड निकाल लेंगे, जैसे कि मैंने आपको वो बताया फॉर्मूला उस अकॉर्डिंग। फिर आप कोफैक्टर निकालें, फिर कोफैक्टर निकालने के बाद आप उसको जो ये हमारा निकला था मैट्रिक्स जो बनती है ए वन वन की जगह ए वन टू की जगह सब हम रख देंगे कोफैक्टर। उसके बाद हम मैट्रिक्स बना लेंगे कोफैक्टर की जो ये मैंने बनाई थी, और उसके बाद हम इसको एडजेसेंट ए निकालने के लिए रो को कॉलम में चेंज कर देंगे। उसके बाद हम इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग रख लेंगे और फिर यहाँ पर जैसे ये डिवाइड में था तो डिवाइड मैंने कर दिया, क्योंकि ये फुल डिवाइड नहीं होगा तो हम इस तरह से लिख के छोड़ सकते हैं। सो ये रहा inverse Of matrix. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video.